तो दोस्तों लोगन पॉल ने ये अनाउंस कर दिया है कि वो WWE money in the bank 2023 में जा रहे हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या Logan Paul money in the bank match के विनर बन सकते हैं और अगर वो विनर बनेंगे तो वो अपना मनी इन द बैंक किसके ऊपर कैश इन करेंगे, Roman Reigns के ऊपर या फिर सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस के ऊपर। ये सारी बातें जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए दोस्तों अब करते हैं वीडियो को शुरू और मैं आपको बताता हूँ कि लोगन पॉल की आगे की स्टोरी क्या होगी। WWE रॉ में लोगन पॉल ने यह अनाउंस कर दिया कि वो मनी इन द बैंक 2023 में जा रहे हैं और मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूं, जब WWE ने लोगन पॉल को साइन किया था तो लोगन पॉल से एक वादा भी किया था कि लोगन पॉल को वर्ल्ड टाइटल का मौका देगा और लोगन पॉल को वर्ल्ड चैंपियन भी बनाएगा। ट्रिपल एच लोगन पॉल को काफी ज्यादा पसंद करते हैं और ये बात किसी से भी छुपी हुई नहीं है। तो मुझे लगता है कि लोगन पॉल इस साल के money in the bank match के विनर जरूर बनेंगे और मनी इन द बैंक 2023 के विनर रहेंगे लोगन पॉल। और उसके बाद ये सवाल है कि लोगन पॉल अपना मनी इन द बैंक किसके ऊपर कैश इन करेंगे, undisputed WWE universal champion Roman Reigns के ऊपर या फिर सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस के ऊपर। तो मैं आपको बताता हूं, Roman Reigns के ऊपर लोगन पॉल अभी अपना money in the bank cash in नहीं करेंगे क्योंकि Roman Reigns को इतनी जल्दी WWE डिथ्रोन नहीं करने वाली है और Roman Reigns के बाद अभी लंबे टाइम तक WWE चैंपियनशिप जरूर रहेगा। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि लोगन पॉल अपना money in the bank cash in करेंगे सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस के ऊपर। लोगन पॉल और सेथ रॉलिंस की दुश्मनी पहले भी काफी बार हो चुकी है, तो मुझे लगता है कि लोगन पॉल अपना money in the bank cash in करेंगे सेथ रॉलिंस के ऊपर और सेथ रॉलिंस को हरा के बनेंगे न्यू वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन। तो दोस्तों आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि लोगन पॉल अपना मनी इन द बैंक किसके ऊपर कैश इन करेंगे और कमेंट में ये जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों thank you and good bye.